video gamepad pro 4 इस प्रकार का gamepad है और इस प्रकार की box packing है जो की specifications है box पर दिया हुआ है बहुत ही बढ़िया तरीके से दिया हुआ है कीमत है 2,109 रुपे चलिए इसकी unboxing शुरू करते हैं box में आपको ये user manual मिलता है और ये quick start guide मिलता है इसके अलावा box में आपको USB to micro USB data cable मिलता है जिसका उक्यों करके ये जो gamepad है mkit का इसमें जो built-in battery है उसे आप charge कर पाएंगे और ये है gamepad देख सकते हैं की बहुत ही बढ़िया किसम का लग रहा है तो बस ये सारी चीज़े हैं जो आपको इस box pack के अंदर मिलेगी सबसे पहले में आपको इस gamepad के बार में बता देता हूँ इसकी जो body है ये plastic की बनी हुई है बहुती बढ़िया build of finishing है यहाँ पर कुछ texture दिया हुआ है यहाँ पर और यहाँ पर ताकि आपको अच्छा grip मिल जाए पकड़ने में भी यह काफी comfortable है यहाँ पर LED indicators है यह जो button आप देख रहे हैं यह left analog button है dial pad दिया हुआ है right analog button है X, A, B, Y button जो है खास करके आपको gamepads मिलते हैं वो भी यहाँ पर दिया हुआ है और यहाँ पर कुछ specific buttons दिया हुआ है इसके अलावा यहाँ पर micro USB port है जिसका उप्योग करके इसमें जो battery है उसे आप charge कर पाएंगे left और right bumper buttons दिया हुआ है यह left और right trigger buttons दिया हुआ है और यहाँ पर भी left और right trigger buttons दिया हुआ है यह जो gamepad है इसे आप अपने smartphone के साथ में उप्योग कर सकते हैं इसके लिए यह दिखिए इस परकार से आपको इसे खोलना है और यहाँ पर आपको आपका जो smartphone है उससे attach करना है यह देखिए इस परकार से यह extend होता है और यह जो भाग है इसे खोलने के बार दिख सकते हैं कि यहाँ पर एक home button भी दिया हुआ है चली सबसे पहले मैं अपना जो smartphone है उसे यहाँ पर connect करता हूँ यह दिखें इस प्रकार से connect हो जाता है मैं iPhone का उप्योग कर रहा हूँ iPhone 11 Pro और उसे मैंने यहाँ पर इस प्रकार से connect कर लिया है बहुती बढ़िया तरीके से fix हो गया है और काफी secure भी है थोड़ा सा आपको ध्यान देना पड़ेगा मतलब कि आपको जटका नहीं देना है ले तो यह आसानी से निकल जाएगा इन फैक्ट मैं यह cover का उप्योग कर रहा है इसलिए उसके कारण अच्छा grip नहीं मिल रहा है लेकिन बिना cover के काफी बढ़िया तरीके से चल जाएगा लेकिन फिलाल काफी अच्छा है कोई issue नहीं है चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि किस प्रकार से आप यह जो gamepad है इसका installation कर सकते हैं यह जो gamepad है इसमें bluetooth technology का उप्योग किया गया है तो सबसे पहले आपको bluetooth के जरिए इस gamepad को आपके smartphone के साथ मेकनिक करना है वो मैंने already कर दिया है उसके बाद में आपको यह shooting plus v3 application को download करना है उसको qr code जो user manual है उसमें दिया हुआ है तो मैंने वो कर दिया है और यह दिखे यह जो application है से start करने के बाद आपको कुछ setup करना है उसके लिए सबसे पहले तो यह जो gamepad है इसे मैं on करता हूँ home button आपको press करके कुछ दियर hold करना है अब यह on हो गया है और यह दिखे अब यह automatically connect भी हो गया है यह दिखे यह आपको बहुत सारे game options मिल जाते हैं और अगर आप उधारन के दौर पे pubg पर tap करेंगे तो आपको presets मिल जाते हैं सबसे पहले आपको करना क्या है कि अब मेरे smartphone में already मैंने pubg डाउनलोड किया हुआ है तो यह दिखे यहां पर जो v3 आप देख रहे हैं यह icon देख रहे हैं इसे टाप करना है और इसके बाद में आपको यह screen मिल जाएगा जहां पर आपको जो customization आप pubg में किया हुआ है यहां सबसे best idea में आपको बताता हूं क्या करना है तो यह दिखे हैं आप control customization है जो control settings है उसे आप customize कर सकते हैं तो जो pubg का default layout है आप उसी का ही उप्योग कीजिए तो अगर आपने कुछ changes किया होगा तो reset button आप दवा के change कर सकते हैं और जो layout है तीन options है layout 123 तो उनमें से आप कोई भी प्रेस किया था पहले फिर से आपको बताता हूं उसके बाद में यह आपको screen मिल जाएगा इस screen पर कहीं भी प्रेस करके hold कीजिए और आपको यह options मिल जाते हैं आपको choose picture करना है और जो screenshot मैंने लिया है उसे select करना है और automatically यह दिखिए यह आ गया है उसके बाद में save कर लीज यह दिखिए मैं खेल सकता हूं तो यह जो smartphone है इसे मैं यहाँ पर connect कर लेता हूं इस प्रकार से यह देखिए और अब मैं इस gamepad को उप्योग करके pubg game खेल सकता हूं firing के लिए यह बटन है in fact यह aim के लिए है और यह firing के लिए इसे आप कस्टमाइज कर सकते हैं यह दिखिए aim firing तो जो left trigger button है वो aim लेने के लिए है और जो right trigger button है वो firing के लिए है तो इस प्रकार से मैं इसका उप्योग कर सकता हूं थोड़ा सा मुझे अजीब सा लगेगा क्योंकि मैं इस प्रकार के combination का उप्योग नहीं करता हूं लेकिन यह देखिए थोड़ा सा समय लगेगा practice करने के है क्योंकि आम तोर पे मैं screen का ही उप्योग करता हूं तो यह तोड़ा सा अजीब किसम का लग रहा है और जो sensitivity है वो भी ज्यादा है इसका सबसे बड़ा फाइदा यह है कि आप move करते करते भी shoot कर सकते हैं यह देखिए इस पिकार से shoot कर सकते हैं और यह बटन से इनका भी आ screen touch functionality उसका आप hardly उप्योग करने वाले हैं गेमपैड की sensitivity कंट्रोल करने के लिए PUBG में भी sensitivity option है वहाँ पर जाके आप जो sensitivity है उसे low पर रख सकते हैं अगर आप इस गेमपैड का उप्योग कर रहे हैं तो PUBG आपको band नहीं करने वाला है इसका आप iOS और Android platforms पर उप्योग कर सकते ह है एक और बहुत important चीज मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह जो gamepad है यह media tech powered devices पर काम नहीं करने वाला है इस gamepad में Bluetooth 4.0 technology का उप्योग किया गया है और इसमें built-in battery है full charge पर आपको तकरीबन 12 घंटे का non-stop usage दे सकती है standby time तकरीबन 203 modes का उप्योग किया गया है Android phones पर आपको दो modes मिलते हैं HID mode और instant play instant play का उप्योग करके आप कोई भी game को इस controller के साथ में प्रोग्राम कर सकते हैं और यह जो instant play है यह iOS platforms पर भी available है और जो HID mode है उन games के साथ में काम करता है जिन में native controller support दिया हुआ है आपको उन games में programming करने की ज़रूत नहीं पड़ेगी अगर आपको यह Amcate EVO Gamepad Pro 4 खरीदना है तो इसे आप Amazon, Flipkart और Amcate के official website से करीच सकते हैं उनका link मैंने video description में दिया हुआ है दोस्तों इस video को like कीजिए, share कीजिए और देखते रहे हैं